नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Knowledge Matters Now पे। तो आज हम डिस्कस करेंगे 19 और 20 जुलाई 2020 का करंट अफेयर और साथ में देखेंगे उससे रिलेटेड कंप्लीट Static GK. अगर आप बैंकिंग, एसएससी, रेलवे, पुलिस या किसी भी स्टेट एग्जाम के प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके काफ़ी काम आने वाला है। चलिए देखते हैं पहला न्यूज़ क्या है। तो पहला न्यूज़ है ऑनलाइन निष्ठा प्रोग्राम के बारे में। क्लियर, इसको लॉन्च किया है आंध्र प्रदेश सरकार ने। क्लियर, सबसे पहले मैं आपको निष्ठा के बारे में बता दूं कि आपने इससे कुछ दिन पहले भी सुना होगा निष्ठा के बारे में। एक्चुअली जो निष्ठा प्रोग्राम है इसको शुरू किया है हमारे एचआरडी मिनिस्ट्री ने। क्लियर, लेकिन इसको ऑनलाइन, अ, लॉन्च करने वाला पहला स्टेट बना है आंध्र प्रदेश। क्लियर, तो आप इसको याद रखेंगे। बाकी इसका जो निष्ठा की फुल फॉर्म है वो है national initiative for school heads and teachers holistic advancement. Clear, ये यहाँ गिवन है। क्लियर, तो इसमें होगा क्या, इसमें जो स्कूल के जो टीचर्स हैं उनको ट्रेनिंग दी जाएगी ताकि उनका जो, अ, नॉलेज है उसको और अच्छे से उसको एनहांस कर सकें। क्लियर, और नई नई चीज़ों को वो लोग सीख सकें, फिर वो बच्चों को सिखा सकें। क्लियर, तो बात करेंगे सबसे पहले एचआरडी मिनिस्ट्री के बारे में। जो हमारे एचआरडी मिनिस्टर हैं वो हैं रमेश पोखरियाल निशंक और इनकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी निर्वाचन क्षेत्र है वो है हरिद्वार। क्लियर, चलिए अब बात करते हैं आंध्र प्रदेश के बारे में। क्लियर, चलिए देखते हैं। जो आंध्र प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो हैं जगन मोहन रेड्डी और यहाँ गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिचंदन। क्लियर, और यहाँ की कैपिटल है जो प्रस्तावित है वो है अमरावती। वैसे अभी तक इसकी जो कैपिटल है वो है हैदराबाद। क्लियर, ये तो हो गया आंध्र प्रदेश की ए, इस योजना के बारे में। लेकिन इसके अलावा और बहुत सारी योजना आंध्र प्रदेश की, अ, जैसे कि, अ, वाई एस आर कापू नेस्तम, ओके, एक है रायतु भरोसा, आपको कंफ्यूज नहीं होना, एक है रायतु भरोसा और एक है रायतु बंधु। जो राय-, रायतु बंधु योजना है वो है तेलंगाना की और रायतु भरोसा है आंध्र प्रदेश की। क्लियर, और भी यहाँ की योजना है जैसे नेस्तम ने, नेस्ता, ओके, अम्मा वोडी योजना। क्लियर, और इसने एक निगाह ऐप भी लॉन्च किया गया था, अ, चुनाव में भ्रष्टाचार को रोकने के लिए। क्लियर, एक्वा मेगा फूड पार्क भी आंध्र प्रदेश में लगाया गया है और इसने एक ऐप लॉन्च किया था, इसका नाम था कोविड फार्मा ऐप। क्लियर, और इसके अलावा इसका एक ऑनलाइन पोर्टल भी है, इसका नाम था ई क्रॉप। क्लियर, और जगन्ना विद्या दीवेना योजना ये भी यहीं की है। ओके, और इसके अलावा इसका कुछ देखते हैं नेशनल पार्क, तो यहाँ का, अ, एक ही नेशनल पार्क है। ओके, इसका नाम है वेंक से वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क। क्लियर, और कुछ यहाँ के थर्मल पावर प्लांट भी हैं जैसे Simhadri, okay, Shri Damodaram Sanjeevaiah thermal power station. Clear, इतना याद रखेंगे आप इस योजना के बारे में और आंध्र प्रदेश के बारे में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट एक अपॉइंटमेंट के बारे में बात हो रही है। ओके, ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि ये पहली महिला है, फर्स्ट वुमन है। क्लियर? और इनका नाम है रोज क्रिस्टिन ओसुका रापोंडा। क्लियर? इनको गबोन जो कंट्री है, ओके गैबोन, उनका इनको प्राइम मिनिस्टर बनाया गया है। क्लियर? बस आपसे पूछ सकता है गैबोन का प्राइम मिनिस्टर किसे बनाया गया है, ये नेम दे रखा होगा रोज क्रिस्टन ओसुका रापोंडा। क्लियर? तो आप इसको टिक कर सकते हैं। बाकी देखते हैं इसका जो प्रेसिडेंट हैं गैबोन के वो हैं अली बोंगो ओंडिम्बा। ओके, और यहाँ की कैपिटल करेंसी, यहाँ की कैपिटल है लिब्रेविले और यहाँ की जो करेंसी है वो है C F A franc. Clear? आपको मैप में इसकी लोकेशन दिखाते हैं ताकि आपको चीज़ें याद रहें। क्लियर? देखिए ये हमारा प्यारा भारत और इसके रिस्पेक्ट में ये है गैबोन। ओके, आप जानते हैं ये पूरा एरिया क्या अफ्रीका, तो गैबोन क्या है, एक अफ्रीकन कंट्री है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट बात हो रही है स्मृति वन। इसको किसने लॉन्च किया है? इसको लॉन्च किया है त्रिवेंद्र सिंह रावत ने। त्रिवेंद्र सिंह रावत कौन है? ये उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर हैं। क्लियर? तो आप इतना याद रखेंगे। इसको कहाँ बनाया गया है? इसको बनाया गया है अस्थल विलेज में, देहरादून डिस्ट्रिक्ट के अंदर। ओके, इसको किसकी मेमोरी बनाया गया, किसकी स्मृति में बनाया गया है? इनके एक फोक सिंगर थे जीत सिंह नेगी, उनकी याद में इसको बनाया गया है। और एक खास त्यौहार होता है, खास फेस्टिवल होता है उत्तराखंड का, हरेला। ओके, उस के ओकेजन पे ही इसको मतलब इनॉग्रेट किया गया है। इसमें चीफ मिनिस्टर ने रिक्वेस्ट किया कि आपके लाइफ में जो अच्छा दिन हो, ओके, या कोई ऐसा ओकेजन आता है तो आप एक पौधा जरूर लगाएं, एक पेड़ आप जरूर लगाएं। क्लियर? तो एक तो आपने सुना हरेला, और आपने इससे पहले एक फेस्टिवल भी सुना होगा हरेली। ठीक है, यहाँ पे तो है एल ए और यहाँ पे अगर एल आई हो जाए तो हो जाए हरेली। हरेली त्यौहार कहाँ का है? हरेली त्यौहार जो है वो है छत्तीसगढ़ का। क्लियर? आप याद रखेंगे हरेली छत्तीसगढ़ का और हरेला फेस्टिवल जो है वो है उत्तराखंड का। क्लियर? चलिए बात करेंगे उत्तराखंड के बारे में। तो यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर वो हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, गवर्नर बेबी रानी मौर्य, और यहाँ की दो कैपिटल हैं, विंटर की देहरादून और गैरसैंण या ग्रीष्म वाली, समर वाली। ओके, आप ऐसे कंफ्यूज ना हो, आप ऐसे कर सकते हैं याद, गैरसैंण और ग्रीष्म, मतलब ग ग दोनों में आ रहा है, ऐसे करके आप याद रख सकते हैं इसको। क्लियर? और यहाँ और यहाँ के बारे में कुछ और देखते हैं। जैसे पहला लाइकेन पार्क जो बनाया गया है वो पिथौरागढ़ उत्तराखंड के अंदर ही बनाया गया है। क्लियर? और यहाँ का एक पोर्टल भी है, दृष्टि पोर्टल, और यहाँ का एक ऐप भी है, संपर्क दीदी मोबाइल ऐप। क्लियर? और कृषि भूमि को पट्टे पर देने वाला पहला राज्य है उत्तराखंड। और दूसरा ट्यूलिप गार्डन है जो वो पिथौरागढ़ उत्तराखंड के अंदर ही बना है। तो पहला ट्यूलिप गार्डन कहाँ है? वो है जम्मू कश्मीर के अंदर, श्रीनगर में। क्लियर?
और आपने एक ब्रिज के बारे में सुना होगा, ग्लास फ्लोर सस्पेंशन ब्रिज, उसको भी ऋषिकेश उत्तराखंड के अंदर बनाया गया है। क्लियर। और एक यहाँ का बहुत पॉपुलर डैम है, इसका नाम है टेहरी डैम, इसको भागीरथी नदी के ऊपर बनाया गया है। ये इंडिया का सबसे ऊंचा डैम है। क्लियर। और यहाँ का एक जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क भी है, ठीक है, ये इंडिया का सबसे पुराना नेशनल पार्क है। क्लियर। और पहले जो इसका नाम था वो था हेली नेशनल पार्क। क्लियर। यहाँ के और कुछ देखते हैं नेशनल पार्क के बारे में, जैसे Gangotri national park, Jim Corbett के बारे में मैंने आपको बता दिया। एक है valley of flowers, Ashok musk deer, Binsar, Govind पशु, ओके, और फिर है Kedarnath wild life sanctuary. Clear. तो ये हो गया। और इसके अलावा इसमें कुछ पावर प्लांट भी हैं, जैसे छिबरो, खोदरी और चिल्ला। क्लियर। इतना सब कुछ याद रखेंगे आप उत्तराखंड के बारे में। चलिए, और नेक्स्ट न्यूज जो है वो भी उत्तराखंड के बारे में है। उत्तराखंड ने अभी क्या किया है, उत्तराखंड सरकार ने डिसाइड किया है कि जो वेस्ट होता है, जो कूड़ा कचरा घर से निकलता है, उससे अभी इलेक्ट्रिसिटी बनाएंगे, बिजली बनाएंगे, मतलब कूड़े से बिजली बनाई जाएगी। इससे क्या फ़ायदा होगा, क्योंकि इससे कूड़े का जो पोल्यूशन होता है वो भी कम हो जाएगा और इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट हो जाएगी, बिजली भी बन जाएगी। क्लियर। तो इसने डिसाइड किया कि पाँच मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी ये जनरेट करेगा, जिससे कि पॉल्यूशन भी कम हो जाएगा। क्लियर। क्या नाम है इसका, वेस्ट टू एनर्जी। ओके, आप या, आप ऐसे करके आपके एग्जाम दे सकता है वेस्ट टू एनर्जी किस स्टेट ने शुरू किया है, तो उत्तराखंड ने, आप याद रखेंगे। बाकी उत्तराखंड के बारे में आपको सारा कुछ बता चुका हूँ। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए जो वर्ल्ड बैंक होता है वो आ, सारे कंट्रीज का क्लासिफिकेशन करके रखता है। क्लियर। कौन कौन से क्लासिफिकेशन होते हैं, जैसे lower income, lower middle income, upper middle income and high income economy. Okay, जो हमारा इंडिया जो है इसको फिर से एक बार लोअर मिडिल इनकम में रखा गया है। क्लियर। निम्न मध्य आय, क्लियर, निम्न मध्य आय में इंडिया को काउंट किया गया है। तो आपको इतना याद रखना है कि इंडिया का, इंडिया कौन सी कैटेगरी में आता है, इंडिया आता है लोअर मिडिल में। तो बात करेंगे वर्ल्ड बैंक के बारे में। वर्ल्ड बैंक बना था 1944। क्लियर। और जो इसके जिसका जो हेड ऑफिस है वो है वाशिंगटन डीसी में। ओके, आईएमएफ का जो हेड ऑफिस है वो वाशिंगटन डीसी में ही है। इसके जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं डेविड मलपास। क्लियर। और इसके जो एमडी और सीएफओ हैं वो हैं अंशुला कांत, और इसकी जो चीफ इकोनॉमिस्ट हैं वो हैं कामरेन रेनहार्ट। क्लियर। इतना आप याद रखेंगे वर्ल्ड बैंक के बारे में। चलिए, अगर दोस्तों वीडियो आपको पसंद आ रहा है, जो भी न्यूज़ बताए जा रहे हैं वो आपके काम आ रहे हैं, आपको लगता है आपके एग्जाम में आ सकते हैं, क्लियर, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को लाइक करें दोस्तों के साथ और स्टडी ग्रुप में आप इसको शेयर करें। ओके, अगर आप हमको कोई Feedback या सजेशन देना चाहते हैं तो ये हमारी ईमेल आईडी है knowledgematters2u@gmail.com, और हमारा आप Facebook page भी लाइक कर सकते हैं। इन दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट बात हो रही है एक डे के बारे में, यह है Nelson Mandela day, Nelson Mandela day. Clear? यह मनाया जाता है 18 जुलाई को। क्लियर? कौन थे नेल्सन मंडेला? ये साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट थे। क्लियर? फॉर्मर प्रेसिडेंट। और क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इन्होंने विश्व शांति के लिए, लोगों की सहायता के लिए बहुत सारा काम किया, बहुत, कई बार जेल भी गए। क्लियर? और इस, इसके लिए जो इम्पोर्टेंट है, इसका जो थीम, वो टीम, थीम है take action inspire change. Clear? बात करते हैं साउथ अफ्रीका के बारे में, तो यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं सिरिल रामाफोसा, और यहाँ के तीन कैपिटल हैं। क्लियर? जो एग्जीक्यूटिव वो है प्रिटोरिया, और जो जुडिशियल है वो है ब्लूमफोंटेन, और जो केप टाउन है वो इसकी लेजिस्लेटिव कैपिटल। क्लियर? और यहाँ की करेंसी है साउथ अफ्रीकन रैंड। क्लियर? तो इतना आप याद रखेंगे। चलिए आगे देखते हैं। आगे बात हो रही है टाई अप के बारे में जो कि सीबीएसई और आईबीएम के बीच में हुआ है। किसके लिए हुआ है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है उसे सीबीएसई के अंदर इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के अंदर जो सिलेबस होता है उसके अंदर इसको पाठ्यक्रम में इसको शामिल किया जाएगा। क्लियर? इसी करंट एकेडमिक ईयर से 2020-2021 से इसको काउंट किया जाएगा। क्लियर? तो बात करते हैं सीबीएसई के बारे में, तो central board of secondary education. Clear? और जो सीबीएसई के चेयरमैन हैं वो हैं मनोज आहूजा, और सीबीएसई का हेड ऑफिस है दिल्ली के अंदर। क्लियर? और मोस्ट इम्पोर्टेंट जो आईबीएम के सीईओ हैं वो हैं अरविंद कृष्णा, ये इंडियन ओरिजिन है। ओके, ये भारतीय हैं। क्लियर? और जो आईबीएम का हेडक्वार्टर वो न्यूयॉर्क अमेरिका के अंदर है। क्लियर? इतना याद रखेंगे आप। चलिए बात करते हैं ला लीगा टाइटल के बारे में। क्लियर? जो ला लीगा टाइटल है इस बार जीता है रियल मैड्रिड ने। क्लियर? तो जो रियल मैड्रिड है वो क्या है, ये कौन से कंट्री का है? ये है स्पेनिश, स्पेन का। क्लियर? इसने ला लीगा चैंपियनशिप को जीत लिया है। इसने रिकॉर्ड चौंतीसवीं बार, थर्टी फोर टाइम जीता है। अभी तक चौंतीस, चौंतीस बार किसी ने भी इसको नहीं जीता है। क्लियर? तो मैंने इससे ला लीगा से एक क्वेश्चन आपको और बताया था कुछ दिन पहले, इसके जो इंडिया में ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं वो किसको बनाया गया है? वो बनाया गया है रोहित शर्मा को। क्लियर? आप इसको याद रखेंगे ला लीगा के बारे में, किसने जीता ये याद रखेंगे आप, और इंडिया में किसे किसे इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया, ये भी आप याद रखेंगे। क्लियर? चलिए नेक्स्ट बात हो रही है प्रियंका चोपड़ा और अनुराग कश्यप की। क्लियर? प्रियंका चोपड़ा एंड अनुराग कश्यप, क्यों बात हो रही है इन दोनों की? क्यों? क्योंकि इनको अभी एम्बेसडर बनाया गया है। एम्बेसडर किसके लिए बनाया गया है? T I F F. T I F F क्या है? टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल, जो 2020 का टी आई एफ एफ है। क्लियर? जो टोरंटो फेस्टिवल है 2020 का, उसके लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। एम्बेसडर बनाया गया है किसको? प्रियंका चोपड़ा को और अनुराग कश्यप को। क्लियर? आप इतना याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। ये एक अपॉइंटमेंट के बारे में बात हो रही है। क्लियर? तो अपॉइंटमेंट किसका है ये? ये है एस बी आई कार्ड्स का। ओके, जो एक फर्म है एस बी आई की ही फर्म है एक एस बी आई कार्ड्स, उसका एम डी और सी ई ओ बनाया गया है। ये किसको बनाया गया है? ये बनाया गया है अश्वनी कुमार तिवारी को। क्लियर? अश्वनी कुमार तिवारी को बनाया गया है। तो जो इसकी जो पेरेंट कंपनी एस I card की वो तो हो गई एस बी आई। क्लियर? और इसके एम डी से आप याद रखेंगे। जो एस बी आई के चेयरमैन है वो कौन है? वो है रजनीश कुमार। क्लियर? और एस बी आई डे मैंने आपको बताया था कुछ दिन पहले, एस बी आई डे कब मनाया जाता है? एक जुलाई को। क्लियर? एक जुलाई को और भी डे मनाए जाते हैं, जैसे C A day, doctors day. Clear? ये सब भी मनाए जाते हैं। तो एस बी आई कब, कब बनाया गया था? एक जुलाई को। ईयर कौन सा था? 1955 में बना था आपका एस बी आई, जो एस बी आई कार्ड से पेरेंट कंपनी है। क्लियर? एस बी आई के चेयरमैन आपको बता दिए कौन है? रजनीश कुमार। क्लियर? चलिए बात करते हैं एक हाइडल पावर प्रोजेक्ट के बारे में। क्लियर? हाइडल पावर प्रोजेक्ट क्या होता है? ये होता है जल विद्युत। ओके, जल विद्युत प्रोजेक्ट। इसका नाम है आज़ाद पत्तन। ओके, इसको पाकिस्तान और चाइना मिलकर बना रहे हैं दोनों। क्लियर? पाकिस्तान और चाइना ने एग्रीमेंट साइन किया इसको बनाने के लिए। ये कितने का है? ये 700 मेगावाट का है। इसको कहाँ बनाया जा रहा है? इसको बनाया जा रहा है पीओके के अंदर, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंदर। क्लियर? चलिए बात करेंगे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की, वो हैं इमरान खान, और यहाँ पाकिस्तान के प्रेसिडेंट हैं आरिफ अलवी। क्लियर? और यहाँ की कैपिटल है इस्लामाबाद। और पाकिस्तान से आपको कुछ चीज़ें और याद रखनी है, जैसे पाक, पाकिस्तान की सेना में पहली बार जो महिला लेफ्टिनेंट जनरल बनाई गई हैं उनका नाम आपको याद रखना है, उनका नाम है निगार जौहर। क्लियर? और पाकिस्तान एयरफोर्स में पहले हिंदू पायलट बने हैं, उनका नाम है राहुल बोस, आप याद रखेंगे ये। बात करते हैं चाइना के बारे में। चाइना की जो कैपिटल वो है बीजिंग, और चाइना की करेंसी है वो है रेनमिनबी, और यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं वो है शी जिनपिंग, और जो बीजिंग के अंदर ही ए आई आई बी का हेड ऑफिस भी है। Okay, Asian infrastructure investment bank, इतना याद रखेंगे आप। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट बात हो रही है स्वनिधि स्कीम के बारे में।
क्लियर? ये स्वनिधि स्कीम है क्या? पहले मैं आपको इसके स्कीम के बारे में बताता हूँ। इसकी फुल फॉर्म है स्ट्रीट वेंडर ओके आत्मनिर्भर योजना। आपको पता है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से जितने भी लोग ये जो रेहड़ी वाले थे, ओके, रेहड़ी पट्टी वाले लोग जो है वो डेली कमाते खाते हैं, उन सबका जॉब चला गया। तो ये लोग अपना रोजगार फिर से शुरू करें, फिर से अपना काम शुरू कर सकें, इसके लिए सरकार इनको दस हज़ार रुपये का लोन दे रही है, ओके। तो ये तो शुरू तो पहले हो चुका था, लेकिन इसका जो परफॉर्मेंस देखी गई तो इसमें टॉप पर है मध्य प्रदेश। क्लियर? तो आप इसको याद रखेंगे, इसमें टॉप किसने किया? मध्य प्रदेश ने। बात करते हैं मध्य प्रदेश के बारे में, इसके जो चीफ मिनिस्टर हैं वो हैं शिवराज सिंह चौहान। क्लियर? और यहाँ की जो एक्टिंग गवर्नर हैं वो हैं आनंदीबेन पटेल। वैसे यहाँ के गवर्नर तो हैं लालजी दास टंडन, लेकिन उनकी तबीयत खराब होने की वजह से जो यहाँ के एक्टिंग गवर्नर बनाई गई हैं आनंदीबेन पटेल, जो कि करंट में उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं। क्लियर? चलिए मध्य प्रदेश से कुछ नेशनल पार्क देखते हैं, जैसे Kanha national park, Madhav national park, Mandla plant fossil national park, Panna national park, Pench, Sanjay, ये से है संजय नेशनल पार्क, और एक होता है संजय गांधी नेशनल पार्क, वो है महाराष्ट्र के अंदर। एक, एक Satpura national park, Van Vihar national park, Vindhyachal सुमर super thermal power station और Sant Singaji thermal power station, Satpura thermal power station, Amarkantak thermal power station और Sasan ultra mega thermal power station. तो इतना आप याद रखेंगे। चलिए बात करते हैं एक हमारे जो प्रेसिडेंट हैं रामनाथ कोविंद, उनके सेक्रेटरी बनाए गए, प्राइवेट सेक्रेटरी किसको बनाया गया है? प्रवीण सिद्धार्थ को। क्लियर? तो आप इतना याद रखेंगे इनके बारे में, किसको बनाया गया है? प्रवीण सिद्धार्थ को। ओके, अब एक, एक डॉक्टरेट के बारे में बात हो रही है। ओके, डॉक्टरेट की उपाधि दी गई है किसको? मार्कस रेसफोर्ड को। क्लियर? मार्कस रेसफोर्ड को, ये इंग्लैंड के फुटबॉलर हैं। क्लियर? तो, तो आप इतना इसके बारे में सिर्फ आप याद रखेंगे किसको दिया गया है और किसने दिया, यूनिवर्सिटी ऑफ मैनचेस्टर ने दिया है। क्लियर? चलिए अब उनके बारे में बात करते हैं जो हमारे बीच में नहीं रहे। क्लियर? तो पहले बात करते हैं अर्जुन अवार्डी और जो पैरा बैडमिंटन प्लेयर थे रमेश टीकाराम। क्लियर? इनका कोविड नाइन्टीन की वजह से निधन हो गया। और एक सिविल राइट्स वेटरन थे, इनका भी निधन हाल ही में हो गया। ओके, तो इनको भी आप याद रखेंगे। क्लियर? तो दोस्तों ये था आज का कंप्लीट डिस्कशन। वीडियो आपकी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।